इस विडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस विडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस विडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. Bro ZX SF का इस्तेमाल बलगम वाली खांसी के इलाज में किया जाता है. यह नाक, श्वासनली और फेफ़डों में बलगम को पतला करता है, जिससे खांसी करना आसान हो जाता है. यह नाक बहने, छीकने, खुजली और आँखों से पानी निकलने की समस्या से भी राहत देता है. Bro ZX SF सिर्प को डॉक्टर द्वारा सलाह दी गई खुराक और अवधी के अनुसार भोजन के साथ या बिना भोजन के लिया जाता है. दोज आपकी कंडीशन और दवा के प्रती आपके रिस्पॉन्स पर निर्भर करेगी. डॉक्टर द्वारा निर्धारित अवधी तक इस दवा का सेवन जारी रखें. अगर आप इलाज को जल्दी रोकते हैं तो आपके लक्षन वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिती और भी खराब हो सकती है. डॉक्टर को आपके द्वारा ली जाने वाली अन्य सभी दवाओं के बारे में बता दे क्यूकि इन में से कुछ इस दवा को प्रभावित कर सकती हैं या इस दवा का प्रभाव उन पर पढ़ सकता है. सबसे सामाने साइड इफेक्ट में चली आना, डायरिया, दस्थ, पेट फूलना, अपच, उल्टी, पेट में दर्द, पसीना आना, सिर्दर्द, तवचा पर रैश, कपकपी और हृदे गती बढ़ना हैं. इन में से अधिकान शस्थाई होते हैं और आमतोर पर समय के साथ सही हो जाते हैं. अगर आप इन में से किसी भी साइड इफेक्ट को लेकर चिंतित हैं, तो अपने डॉक्टर से बात करें. इस दवा से नींद आ सकती है, इसलिए जब तक आप यह ना जान ले कि यह दवा आ करें, या किसी दूसरे व्यक्ति को अपनी दवा का सुझाव न दें. यह दवा लेते समय बहुत सारे फ्लूइद्स लेना फायदे मंद है. यदि आप गर्भवती हैं, गर्भावस्था की योजना बना रही हैं, या स्तनपान कराती हैं, तो इस दवा को लेने से पहले अप विडियो को लाइक करें, और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके, नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें, और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें, धन्यवाद.